श्री सदगुरु महाराज की जय। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का प्रवचन। एक शब्द से सारी सृष्टि हुई है। इस प्रवचन का चौथा अंतिम भाग। विचारणीय विषय है कि जब तक कहीं सत्य नहीं है तब तक उसकी नकल नहीं होती, अतएव कहीं न कहीं असल अवश्य है। वह असल क्या है, कहाँ है, उसकी खोज होनी चाहिए। हमारी दृष्टि की धारों में केवल लंबाई ही लंबाई है, चौड़ाई नहीं। चौड़ाई उसको कहते हैं जो लंबाई के अतिरिक्त पार्श्व स्थान को ढकती है। हम दृष्टि से जहाँ तक देखते हैं उसमें लंबाई ही लंबाई होती है। यहाँ से हम सूर्य को देख लेते हैं, लंबाई ही लंबाई है, उससे पार्श्व स्थान ढकता नहीं है। हमारी दृष्टि की धार में केवल लंबाई ही है। यह लंबी और विशुद्ध रेखा है। दो रेखाओं का मिलन एक बिंदु पर होता है। जहाँ हमारी दृष्टि की दोनों धाराएं मिलेंगी वहाँ पर एक बिंदु का उदय होगा, और वह बिंदु कैसा होगा? हमारी लेखनी में जिस रंग की स्याही होती है, कागज़ पर हम लेखनी रखते हैं तो उसी रंग का एक छोटा सा चिन्ह उत्पन्न होता है, जिसको हम बिंदु की संज्ञा देते हैं। लेखनी में लाल स्याही होती है तो लाल रंग का चिन्ह होता है, काली स्याही होने से काला चिन्ह होता है। कहने का तात्पर्य यह है कि जिस रंग की स्याही होती है उसी रंग का चिन्ह होता है। हमारी दृष्टि के जो धार है इसमें कौन सी स्याही है? हमारी दृष्टि प्रकाशमयी है, इसलिए दृष्टि की दोनों धाराएं जहाँ मिलेंगी वहाँ जो बिंदु उत्पन्न होगा वह प्रकाशमय बिंदु होगा। इसीलिए तेजो बिंदु उपनिषद में कहा है, तेजो बिंदु है परं ध्यानं विश्वात हृदय संस्थितम, अर्थात हृदय स्थित विश्वात्म तेजस स्वरूप बिंदु का ध्यान परम ध्यान है। उस तेजस बिंदु में जो अपने को प्रतिष्ठित कर पाते हैं वे सूक्ष्म में प्रवेश कर जाते हैं। तमसो मां ज्योतिर्मय हो जाता है। वे ही सुषुम्ना में उस नाद को पकड़ते हैं। सृष्टि के पांच बड़े बड़े विशाल मंडल हैं, उन पांचों के पांच केंद्र हैं। संत कबीर साहब ने कहा है, पांचों नौबत बाजती होत छती सो राग, सो मंदिर खाली पड़ा बैठन लागे काग। गुरु नानक देव जी महाराज कहते हैं, घर मही घरु दिखाई देई सो सतगुरु परखु सुजानु, पंच शब्दु धनिकार धुनि तह बाजे शब्दु निशानु।
उन पंच शब्दों को पकड़ो, वे पांचों केंद्रों के पांच शब्द हैं, किस तरह पकड़ो? हमारे गुरुदेव जी महाराज इसकी व्याख्या करते हैं। वे कहते हैं, ईश्वर को प्राप्त करने के लिए तुम बाहर कहाँ जा रहे हो, अपने अंदर खोजो। निज तन में खोज सज्जन, बाहर न खोजना, अपने ही घट में हरि हैं, अपने में खोजना। किस तरह? दो नयन नजर जोड़ के, एक नोक बना के, अंतर में देख सुन सुन अंतर में खोजना। कहाँ तक दृष्टि को ले जाओ, किस तरह ले जाओ? तिल द्वार तक के सीधे सूरत को खींचला, वहाँ ले जाओ तो क्या होगा? अनहद धुनों को सुन सुन चढ़ चढ़ के खोजना, वहीं पर ध्वनि मिलेगी, वहीं पर वह आवाज़ मिलेगी, वहीं पर वह शब्द मिलेगा। बजती है पांच नौबतें, सुनी एक एक को, प्रति एक पे चढ़ी जाए के निज नाह खोजना। शब्द में यह और गुण होता है कि वह अपने केंद्र में खींचता है। शब्द का दूसरा गुण है ऊपर का शब्द नीचे दूर तक जाता है। शब्द का तीसरा गुण है उसके केंद्र में जो गुण होता है उसको वह साथ लिए रहता है और सुनने वाले को उस गुण से वह संयुक्त करता है। परमात्मा ने जो सृष्टि की उस पर ऊपर से जो शब्द हुआ उस नीचे की वह नीचे की ओर आया। शब्द अपनी ओर खींचता है, जैसे अंधेरी रात हो और हम तू तू करके कुत्ते को पुकारें तो वह हमारी आवाज़ सुनकर कुत्ते कुत्ता हमारे पास आ जाएगा। उसी तरह परमात्मा से जो आवाज़ हुई है उस आवाज़ को यदि हम सुन पाएँ तो हम कहाँ जाएंगे। गीता के छठे अध्याय में भगवान ने कहा है, श्रीमद् भागवत गीता में लिखा है, जिज्ञासुरपि योगस्य शब्द ब्रह्माति वर्तते, अर्थात शब्द ब्रह्म से परे चला जाएगा। एक कामिल फकीर का भी कलाम है कि गोश बातिन हो कुशादा, जो करे कुछ दिन अमल, ला इल्लाह अल्लाह हो अकबर पे जाने के लिए, अर्थात पर ब्रह्म परमात्मा तक पहुंच जाएगा। संत कबीर साहब और गुरु नानक देव की भांति हमारे गुरुदेव कहते हैं, सुषुम्ना में उस शब्द को पकड़ो, यह स्थूल मंडल का केंद्र है। स्थूल के केंद्र पर के शब्द को पकड़ोगे तो खींचकर सूक्ष्म के केंद्र पर चले जाओगे। सूक्ष्म के केंद्रीय शब्द को पकड़ोगे तो वह खींचकर ले जाएगा कारण के केंद्र पर।
क्योंकि कारण के केंद्र पर वह शब्द आ रहा है।
क्योंकि आ रहा है,
कारण के केंद्र पर जिस शब्द को पकड़ेंगे वह खींच कर ले जाएगा महाकारण के केंद्र पर, क्योंकि महाकारण के केंद्र से वह शब्द आया हुआ है। महाकारण के केंद्रीय शब्द को पकड़ेंगे तो वह खींचकर कैवल्य के केंद्र में ले जाएगा। कैवल्य के केंद्रीय शब्द को पकड़ेंगे तो वह परम प्रभु परमात्मा तक पहुंचा देगा, क्योंकि प्रणव ब्रह्म का वाचक है और ब्रह्म वाच्य। योग शास्त्र में लिखा है, तस्य वाचकः प्रणवः, वही प्रणव ओम है, वही स्फोट है, वही उद्गीत है, वही शब्द ब्रह्म है, वही ब्रह्म नाद है।
लिखा है नवा है, प्रणव ओम है, नाद है।
जो उस वाचक को प्राप्त करता है वह वाच्य को प्राप्त कर करता है, वह प्रभु परमात्मा को प्राप्त कर लेता है।
वाच्य को
उपनिषद में आया है, स्वदेह मरणिं कृत्वा प्रणवंग चोत्राणीम ध्यान निर्मथानाम व्यासदेव पश्यन्ति गूढ़वत।
आया है। नवंग ध्यान नाम देव गूढ़वत।
अर्थात अपनी देह को नीचे की अरणि और प्रणव को ऊपर की अरणि करके ध्यान रूप मंथन से छिपी हुई वस्तु के समान देव को देखे।
नीचे की समान देखें।
कितने लोग प्रणव का उच्चारण करते हैं, कितने लोग ओम का उच्चारण करते हैं, लेकिन यह शब्द उच्चारण का नहीं है, वह तो तंत्र शास्त्र के अनुसार है।
करते हैं, चार है।
अघोषम अव्यंजनम अस्वरं च अकंठ तालवोष्ठम अनासिकम च अरेफ जातम उभ्येष्टि वर्जितं यद क्षरं न क्षरते कदाचित।
कदाचित
इसका उच्चारण हम कैसे करते हैं?
करते हैं।
इसीलिए ओम साधना के संदर्भ में भगवान श्री कृष्ण ने श्रीमद् भागवत गीता के आठवें अध्याय में कहा है, सर्वद्वाराणि संयम मनो हृदय निरुद्ध च मूर्धना ध्यायत मनः प्राणामास्थितो योग धारणाम ओमिये ओमित्येकाक्षरं ब्रह्म व्याहार व्याहारन मानुस्मरण यह प्रयाति तेज देहं स याति परमांग गति गतिम। विद्वजन इस विषय को अच्छी तरह समझ सकते हैं कि जब इंद्रियों के सभी द्वार बंद हो जाएंगे और मन भी हृदय में निरुद्ध हो जाएगा, तब फिर ओम व प्रणव का उच्चारण किया जा सकता है। वस्तुतः अंत साधना द्वारा अंतर्ज्योति और अंतर्नाद की साधना द्वारा जो अपने को जड़ात्मक मंडल से ऊपर चैतन्य मंडल में पहुंचाता है, वही उस चैतन्य शब्द को पकड़ सकता है। वही शब्द परम प्रभु परमात्मा से जाकर मिलाता है, क्योंकि परमात्मा से ही वह धारा स्फुटित हुई है, इसलिए उसका नाम है स्फोट। वह यहाँ का गीत नहीं, वहाँ का गीत है, इसलिए उसका नाम है उद्गीत।
इसी को ओम कहते हैं। इसी तरह पंचम बजे धुर घर से जहाँ आप विराजे, गुरु की कृपा से में ही तह पहुँची खोजना। वह जो पंचम शब्द है, उस पंचम नाद को जो कोई पकड़ता है वह परम प्रभु परमात्मा से जा मिलता है। जो परम प्रभु परमात्मा शांति स्वरूप है, जो उस परम प्रभु परमात्मा को प्राप्त करेगा उसी को परम शांति मिलेगी। संसार में कहीं शांति नहीं है। हमारे गुरुदेव कहते थे, आध्यात्मिकता और सदाचारिता दोनों का Q और यू का संबंध है। जो आध्यात्मिकता को ग्रहण करेगा वह परमात्मा ग्रहण को ग्रहण कर परम पवित्र होगा। वह झूठ, चोरी, नशा, हिंसा और व्यभिचार सबसे ऊपर उठ जाएगा। वही सदाचारी होगा। जो सदाचारी होगा उसका हृदय शांत होगा। फिर कलह कहाँ, फिर अत्याचार, अनाचार, दुराचार, व्यभिचार आदि जो कुछ दुष्कर्म हो रहे हैं वे क्यों कर होंगे? ये तो हो रहे हैं इसलिए कि हम सदाचार विहीन हैं। सदाचार विहीन हम इसलिए है हैं कि आध्यात्मिक ज्ञान हमारे पास नहीं है। आध्यात्मिक लाभ करना परमावश्यक है। इसी के लिए इस सत्संग का आयोजन है। इस सत्संग से जो कुमन है वह सुमन हो जाता है और वह सुमन आगे चलकर एक दिन अमन हो जाता है। फिर तो अमन चैन की बंसी बजाता रहता है। अगर सब के सब आध्यात्मिकता को अपनाएंगे तो सब के सब अमन चैन की बंसी बजाएंगे। पूज्यपाद महर्षि संतसेवी परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन अखिल भारतीय संतमत सत्संग के छियासवें वार्षिक महाधिवेशन के अवसर पर वानप्रस्थ आश्रम ऋषिकेश में दिनांक तीन पाँच उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी को अपराह्नकालीन सत्संग में हुआ था। श्री सदगुरु महाराज की जय।